यहाँ पर गालव को पता चलता है कि भोजनगर का जो राजा है उशीनर, तो यहाँ पर वो कहती है कि समस्त आर्यवत में किसी के पास भी घोड़े नहीं, समस्त बड़े से बड़े राजा यहाँ पर इस स्वयंवर में उपस्थित हो रहे हैं। मैंने सिर्फ ययाति पुत्री का नाम सुना है, मैंने उसे कभी नहीं देखा। प्रणाम, मैं रिहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे IV SEM के B.COM के जितने भी विद्यार्थी हैं, ये जो REVISION कक्षा है यानी REVISION क्लास है, इसमें आप सबका स्वागत है। आज मैं MAADHVI का जो तीसरा अंक है इसके बारे में जानकारी दूंगी। MAADHVI जो यूनिट 1 2 3 के अंतर्गत आती है, इसका जो तीसरा अंक है इसमें तीन दृश्य है। इसी के बारे में अभी मैं आपको जानकारी दूंगी। पिछली कक्षा में MAADHVI का जो दूसरा अंक था कि अयोध्या नगर के जो नरेश हैं उनका जो पुत्र है यानी वसुमना, इसको जन्म देकर MAADHVI फिर से गालव के साथ वनों और क्या है वनों में विचरते हुए फिर काशी नरेश के यहाँ आते हैं। काशी नरेश जो कि उसकी सत्रह बेटियां हैं और पैंतीस रानियां हैं। बेटे के लिए भी क्या है सोने की शैया पर सोते हुए भी वो क्या है बेटे के लिए व्याकुल है। यहाँ पर आते हैं और गालव MAADHVI का उससे परिचय कराती है और दिवोदास एक रसिक राजा था, तो यहाँ पर क्या है दो सौ घोड़ों के लिए गालव MAADHVI को दिवोदास के यहाँ रानीवास में छोड़कर फिर और घोड़ों की खोज में निकल पड़ता है। तो अभी तीसरे अंक का पहले दृश्य में यहाँ पर देखिए, अब जो काशी नरेश के यहाँ MAADHVI थी तो एक साल उन्हीं के रानीवास में रहती है। फिर क्या है समय पाते ही उसने फिर से एक चक्रवर्ती राजा को जन्म दिया। अब जो काशी नरेश का जो पुत्र था उसका नाम था प्रतिर्धन। तो इस पुत्र को जन्म देने के बाद फिर से MAADHVI इस बार अपने पुत्र का यानी मुंह तक नहीं देखती, वहां से वो फिर गालव के साथ फिर क्या है और घोड़ों की खोज में निकल पड़ती है। अभी यहाँ पर गालव को पता चलता है कि भोजनगर का जो राजा है उशीनर, उनके यहाँ उनके पास भी दो सौ घोड़े हैं। तो उशीनर जो राजा है वहां पर चलते हैं। तो उशीनर राजा जो है ये एक बूढ़े राजा थे, एक वृद्धा राजा, इनको भी कोई पुत्र नहीं था। तो MAADHVI क्या है उशीनर जो राजा है उनके रानीवास में फिर से एक साल तक रहती है।
यहाँ पर जो उशीनर है, जो वृद्धा राजा थे, MAADHVI के जिस दिन MAADHVI आई थी उसके एक दिन पहले यानी रात में, जिस दिन MAADHVI आई थी उसी रात यानी MAADHVI उशीनर के यहाँ आने से पहले उन्होंने एक सपना देखा था कि इनकी राजमहल में चांद उतर कर आया है, चांदनी से इनका महल जगमगा रहा है। जैसे ही MAADHVI को इन्होंने देखा तो अपने रानीवास में इसे ले लिया। फिर गालव 200 घोड़ों के लिए वृद्धा राजा उशीनर के कहें राज रानीवास में MAADHVI को सौंपकर फिर से वो वहां से निकल जाता है। तो यहाँ पर उशीनर बूढ़े राजा होने की वजह से क्या है, इन्होंने MAADHVI को क्या है उसका मन बहलाने के लिए देश देशांतर की सैर करवाई और क्या है इसी तरह उसका मनोरंजन करते हुए उसे क्या है समय पाकर उससे सुख भोगते हुए फिर क्या है उशीनर के पुत्र को MAADHVI जन्म देती है। तो यहाँ पर उशीनर का जो पुत्र था उसका नाम शिवी रखा गया। अभी जब MAADHVI ने जन्म दिया था, अभी वो होश में भी नहीं आई थी, उसे एक तरह का सपना आता है कि उसका यानी एक बड़ा सा भीमकाय एक पक्षी जो है एक नवजात शिशु को अपने पंजों में दबाकर उड़ रहा है। बहुत सारे लोग इस पक्षी के पीछे आ कह शोर मचाते हुए भाग रहे हैं। तो MAADHVI भी उसमें उस बच्चे को जो पक्षी लेकर उड़ रहा था उसके पीछे ये भी दौड़ी चली जा रही है, उसके पीछे MAADHVI भी दौड़ी चली जा रही है। तो यहाँ पर MAADHVI को ऐसे व्यतीत होता है, ऐसे लगता है कि वो नवजात शिशु उसी का, भयभीत होकर जैसे ही उसने आंख खोला तो पास में उसका जो अभी जो जन्म लिया था उशीनर का पुत्र नहीं था। MAADHVI के सोते हुए ही राज अधिकारी उसके पुत्र को ले गए थे। फिर यहाँ उशीनर के पुत्र को जन्म देने के बाद गालव और MAADHVI और वन में आ जाते हैं। तो अभी समस्त किसे पता था कि विसता नदी में बाढ़ आ जाएगी, बहुत सारे घोड़े उसमें डूब जाएंगे और जो है यहाँ पर क्या है बचे घोड़े विश्वामित्र अपने आश्रम में ले ले, यानी विश्वामित्र के आश्रम में चले गए, यानी बचे हुए घोड़े विश्वामित्र के आश्रम में चले गए। अभी समस्त आर्यवर्त में किसी के पास घोड़े नहीं थे।
एक रात MAADHVI और गालव जब वन में रहते हैं, उस वक्त बिना बताए MAADHVI गालव को कुछ कहे बिना वहां से कहीं चली जाती है। गालव व्याकुल हो जाता है क्योंकि MAADHVI कहीं नजर नहीं आती, उसकी खोज में मारा मारा फिरता है और सोचने लगता है जैसे लता को कहे पेड़ का सहारा चाहिए, रानी यानी स्त्री जो है वो कोमल है, उसको भी किसी ना किसी पुरुष का सहारा चाहिए। और कितने दिनों तक ये यातना वो सहती, और उसे भी तो कुछ सुख चाहिए था। और ये भी सोचता है कि कहीं वो तीन राजा MAADHVI को बहुत चाहते थे, किसी एक राजा के रानीवास में फिर से चली गई होगी, क्योंकि वो कम से कम अपने एक बच्चे के साथ तो रहे। ये सारी बातें सोचते हुए वो क्या है, खड़े रहते हैं गालव। तभी जो है गालव के जो मित्र थे तापास, उनका वहां पर प्रवेश होता है। तापास को देखते ही क्या है, गालव पूछ बैठता है कि क्या तुमने MAADHVI को देखा है? तो यहाँ पर तापास कहते हैं कि मैंने MAADHVI को नहीं देखा, बल्कि ययाति पुत्री का नाम सुना है। फिर यहाँ पर अपने मित्र को कहते हैं कि तुम तो बहुत महत्वाकांक्षी हो, अब मैं तुम्हें ये कहने के लिए आया हूं कि आर्यवत में, समस्त आर्यवत में किसी के पास घोड़े नहीं है, तो आप तुम और घोड़ों की खोज में मत जाओ। लेकिन यहाँ पर गालव से पहले ही MAADHVI कह चुकी होती है कि अभी किसी के पास अश्वमेधी घोड़े नहीं हैं, लेकिन गालव इसे मानता नहीं। अब जब तापास कह रहा है तो गालव कहता है कि MAADHVI भी यही कह रही थी। फिर तापास अपने क्या है मित्र को कहता है कि तुम अपने को ऋण मुक्त समझो, विश्वामित्र जो बचे हुए 200 घोड़े हैं उससे तुम मुक्त समझो, तापास इस तरह से कहता है। लेकिन गालव कहता है कि मैं किसी भी तरह इस गुरु दक्षिणा को जुटाऊंगा। और वो ये भी कहता है कि दास वृत्ति करके भी मैं क्या है किसी की सेवा करके भी इस गुरु दक्षिणा को जुटाऊंगा किसी भी तरह। फिर क्या है उसको तापास कहता है कि नहीं, समस्त आर्यवत में किसी के पास घोड़े नहीं, तुम कैसे जुटा पाओगे। फिर यहाँ पर गालव कहता है कि कहीं भी MAADHVI को दिखे, यानी कहीं भी MAADHVI का पता चले तो मुझे बताना। फिर यहाँ पर तापास फिर से अपने मित्र को कहता है कि तुम अपने आप को ऋण मुक्त समझो, अपने आप को तुम ऋण मुक्त समझो। इस तरह कहते हुए तापास वहां से चला जाता है। तो ये पहला दृश्य था तीसरे अंक में। यहां तक अभी दूसरा दृश्य, यहाँ पर क्या है, विश्वामित्र का आश्रम। वहां पर एक आश्रम का जो आदमी है उससे विश्वामित्र कहते हैं कि जो घोड़े आए हैं उनके लिए क्या है, सभी के लिए स्थान बना दिए हैं। तो वो आदमी जो आश्रम में, इनके आश्रम में जो आदमी था वो कहता है कि हाँ क्या है, उनके लिए क्या है, अलग से स्थान बना दिए हैं। और जो गालव ने 600 घोड़े बिछवाए थे उसके लिए अलग से क्या है, स्थान बनाए रखे। सभी अभी जो वन है वो वन सिर्फ वनस यानी घुड़शाला बन गया है, घोड़शाला बना हुआ है। समस्त वनस्थली क्या है, घुड़शाला बना हुआ है। और अभी यहाँ पर तभी क्या है, इन दोनों यानी विश्वामित्र और वो आदमी जो आश्रम में था उनकी बातें होती है। तभी परिचारक वहां पर आता है और कहता है कि कोई आपसे मिलने के लिए आया है। तो विश्वामित्र उसे अंदर बुलवाते हैं और थोड़ी देर में क्या है, वहां पर MAADHVI आती है। अभी विश्वामित्र और MAADHVI में बातें होती है। विश्वामित्र कहते हैं कि यहाँ पर तुम कौन हो, अपना परिचय दो। तो यहाँ पर MAADHVI कहती है कि मैं ययाति पुत्री हूँ। तभी विश्वामित्र आश्चर्य से उसकी ओर देखे जाते हैं और यहाँ पर MAADHVI कहती है कि हाँ, मैं यहाँ पर आपसे कुछ कहने के लिए आई हूँ। तो यहाँ पर वो कहती है कि समस्त आर्यवत में किसी के पास भी घोड़े नहीं हैं। तो ये बात सुनते ही विश्वामित्र कहते हैं कि हाँ, ये मैं जानता हूँ, ये बात मैं गालव के मुंह से सुनना चाहता था। तुम उसे ऋण से मुक्त करवाने आई हो, हो ना? तो यहाँ पर MAADHVI कहती है कि मैं उसे ऋण से मुक्त करवाने के लिए नहीं आई, ना ही वो आपसे ऋण से मुक्त होने के लिए यानी कहने आएगा। मैं यहाँ पर आपसे क्षमा मांगने भी नहीं आई, बल्कि मैं आपसे कहती हूँ कि आप अपने आश्रम में मुझे ले लीजिए। और अपने आप को विश्वामित्र को सौंपती है। तो विश्वामित्र आश्चर्य से MAADHVI की ओर देखते हैं और कहते हैं कि क्या तुम गालव से प्रेम करती हो? तो यहाँ पर MAADHVI कहती है कि हाँ, मैं गालव से प्रेम करती हूँ। और गालव? तो यहाँ पर MAADHVI कहती है कि उसका पता नहीं, बल्कि वो हमेशा आपकी गुरु दक्षिणा जुटाने के लिए ही सोचता रहता है, उसका पता नहीं कि वो मुझसे प्रेम करता है या नहीं। हाँ, तो यहाँ पर विश्वामित्र कहते हैं कि तुम गालव से प्रेम करती हो और मेरे आश्रम में रहना चाहती हो। तो यहाँ पर MAADHVI कहती है कि हाँ, मैंने क्या है, गालव से प्रेम करते हुए ही मैंने तीन राजाओं के रानीवास में रह चुकी हूँ और तीनों राजाओं को मुझसे पुत्र प्राप्त हुआ है। मैंने चक्रवर्ती राजाओं को जन्म दिया है। और क्या है, वो ये भी बताती है कि तीनों राजा मुझसे बहुत खुश थे और जब आप मुझे अपना लेंगे मैं भी आपको खुश करूंगी और आपको मुझसे यानी जब आप मुझे अपना लेंगे तो मैं भी आपके आश्रम का सारा कार्य कर दूंगी। और हवन में ये यानी मैं अपने पिता के आश्रम में सब कुछ क्या है सीख कर आई हूं। आपके हवन में या कोई भी आश्रम का कार्य क्यों ना हो उसमें मैं आपका सहयोग दूंगी। और साथ ही साथ ये भी कहती है कि MAADHVI अगर आप मुझे परिचारिका बनाकर रखेंगे तो भी मैं रह लूंगी। फिर ये सारी बातें सुनकर आश्चर्य में रहे विश्वामित्र MAADHVI को अपना लेते हैं, उसे अपने आश्रम के अंदर ले जाते हैं। तो यहाँ पर MAADHVI कहती है कि मुझे आपके पास जो 200 घोड़े श्लेष जो जुटानी है इसीलिए आप मुझे अपना लीजिए। तो यहाँ पर विश्वामित्र हैं आश्रम के अंदर MAADHVI को ले जाते हैं। इसी तरह क्या है, MAADHVI गालव को उसके कर्तव्य को जो है उसके वचन को इस प्रकार पूरा करती है। तो यहाँ पर MAADHVI को अपनाकर विश्वामित्र उसे आश्रम के अंदर ले जाते हैं। यहाँ तक आपका दूसरा दृश्य है। तो तीसरा दृश्य अब जो है ययाति महाराज का आश्रम। सवेरे से ही बहुत सारी तैयारियां हो रही है, क्योंकि क्या है, ययाति जो राजा है वो अपनी पुत्री MAADHVI का स्वयंवर रचा रहे हैं। साथ ही साथ जो है यहाँ पर गालव का दीक्षा समारोह भी है। विश्वामित्र खुद उसे दीक्षा देने के लिए आ रहे हैं। और यहाँ पर समस्त आर्यवत के जो राजा महाराजा लोग थे वो MAADHVI के स्वयंवर में आ रहे हैं। आज ययाति का जो आश्रम है सारे राजाओं का ईर्ष्या का केंद्र बना हुआ है। तो आश्रमवासी यहाँ पर बातें करते हुए नजर आते हैं। आश्रमवासी कहते हैं कि आज तो ऐसे लग रहा है कि ययाति महाराज का ये राजमहल और फिर से ययाति महाराज अपने कार्य में यानी जुड़ गए हो और समस्त बड़े से बड़े राजा यहाँ पर इस स्वयंवर में उपस्थित हो रहे हैं। और वहीं पर ढोल मंजोरों के साथ, बाजे गाजे के साथ वहां पर कोई आवाज सुनाई देती है। तो ये एक आश्रमवासी कहता है कि देखो वहां पर विश्वामित्र भी इस स्वयंवर में आ रहे हैं।
और क्या है यहाँ पर वो और एक आश्रमवासी कहता है कि हाँ देखो वो भी यहाँ पर आ रहे हैं, वो मुनियों की जो मन की ताहा है वो कौन जान सकता है। गादी महाराज को जो है विश्वामित्र आशीर्वाद देने के लिए गए थे और उनकी पुत्री वहां पर पसंद आ गई सत्यवती, तो क्या है उससे विवाह करके ले आए। तो यहाँ पर इस तरह से बातें करते हुए फिर से वो कहते हैं कि हाँ जो MAADHVI तीन राजाओं के रानीवास में रह चुकी थी वो भी क्या है इस स्वयंवर में उपस्थित है और वो अपने बे, यानी बेटों के साथ अपने पुत्रों के साथ आए हैं। तो क्या है यहाँ पर क्या है बता, एक आश्रमवासी बताता है तो दूसरा कहता है कि हाँ देखो क्यों वो अपने पुत्रों के साथ आए हैं। तो फिर से वो कहते हैं कि क्योंकि कोई भी यानी जो यहाँ पर MAADHVI उनके पुत्रों को देखकर उनसे आकर्षित हो जाए ताकि पुत्र प्रेम में किसी एक राजा को वो अपना वर चुन ले, इसीलिए। लेकिन MAADHVI पहले ही अपना वर चुन चुकी है, यानी पहले ही MAADHVI अपना वर चुन चुकी है, गालव को वो वर बनाएगी, इस तरह से भी बातें होती हैं। तो यहाँ पर जो है जैसे ही विश्वामित्र वहां पर आते हैं, ययाति महाराज उसका स्वागत करते हैं, यानी ययाति महाराज विश्वामित्र का स्वागत करते हैं और कहते हैं कि आपने गालव की परीक्षा नहीं ली, आपने मेरी परीक्षा ली है और इस परीक्षा में मैं क्या है भरपूर उत्तीर्ण हुआ। तो यहाँ पर जो भी ययाति से बात करने के लिए आते सभी से ययाति इसी को कहते, और ययाति के नाम की चारों ओर धूम मची थी, उनके दान के बारे में उनकी प्रशंसा चारों ओर हो रही थी। यहाँ पर विश्वामित्र कहते हैं कि हाँ गालव क्या है, ये एक महत्वाकांक्षी होते हुए भी, ये खटे शिष्य होने के बावजूद उसने सारी गुरु दक्षिणा उसने भेजी है। ययाति की यानी विश्वामित्र को भी जो भी मिलता वो गालव की प्रशंसा करते। तभी जब ये दोनों बातें करते रहते हैं तभी वहां पर गालव आता है और अपने गुरुजनों को प्रणाम करता है। और यहाँ पर क्या है गालव को देखकर वो क्या है विश्वामित्र कहते हैं कि अब तुम यहाँ पर हमारे साथ बैठो, अब तुम मुनि गालव हो, तुमने बारह विद्याओं में उत्तीर्ण हो, होकर तुम मुनि बने हो और तुमने गुरु दक्षिणा भी जुटा दी है। तो यहाँ पर गालव क्या है वहां पर खड़ा रहता है। तभी वहां पर ययाति को एक संचालक आकर कहता है कि हाँ बहुत सारे काम है स्वयंवर के, तो आप वहां पर आइए। तो वहां पर ययाति महाराज प्रस्थान करते हुए कहते हैं कि मेरी बेटी का स्वयंवर रचाया हूं और जब तुम पहली बार मेरे आश्रम में आए थे उसी वक्त मैं जान गया था कि तुम ही MAADHVI के वर बनोगे, इस तरह से भी कहते हैं। तो गालव क्या है, अपने गुरुजनों को वहां पर नमस्कार करता है। ययाति और विश्वामित्र वहां से चले जाते हैं। संचालक से गालव जो है, संचालक से गालव बातें करता है। वो कहता है कि MAADHVI कहाँ है और मैं MAADHVI से मिलना चाहता हूँ। लेकिन संचालक कहते हैं कि आप क्या है, स्वयंवर से पहले उससे नहीं मिल सकते, ये क्या है, स्वयंवर के नियम के विरुद्ध है, इसीलिए आप नहीं मिल सकते। तो यहाँ पर गालव इस बात को सुनकर खड़ा रहता है और वो अपने आप में ये भी सोचता है कि मैं स्वयंवर से दो दिन पहले ही आ जाता, और वो ये भी सोचता है कि MAADHVI किसी और को अपना वर ना चुन ले, क्योंकि तीनों राजा उससे बहुत प्रेम करते थे, सभी उससे प्रसन्न थे और पुत्रों की मोह में आकर वो किसी राजा की ना बन जाए, ये भी सोचता है। और दो दिन पहले ही मैं MAADHVI से मिलता और उसका मन तो बदल जाता, इस तरह से सोचते हुए खड़ा रहता है। तभी वहां पर तापास आते हैं। तापास आते ही यहाँ पर जो गालव है उससे पूछते हैं कि क्या तुमने MAADHVI को देखा है? तो तापास कहते हैं कि जब भी मिलते हो यही प्रश्न करते हो, मैंने सिर्फ ययाति पुत्री का नाम सुना है, मैंने उसे कभी नहीं देखा। फिर वो कहते हैं कि अब वो कहीं भागकर नहीं जाएगी, अब तो स्वयंवर होने वाला है। और यहाँ पर वो कहते हैं कि अब तो वो तुम्हें ही अपना वर चुनेगी, संयम रखो। इस तरह से कहते हुए तापास वहां से जाते हैं और गालव क्या है वहां पर वन में खड़ा रहता है। तभी एक छाया सी नजर आती है। तो गालव उस छाया को देखते हुए क्या है उसे पूछता है कि तुमने MAADHVI को देखा है? तो वहां पर पता चलता है कि उस छाया को देखते हुए उसको पूछता है कि क्या आपने MAADHVI को देखा है? तो MAADHVI यानी वहां पर जो छाया नजर आ रही थी वो MAADHVI की ही थी। अब MAADHVI का जो सौंदर्य है वो सौंदर्य नहीं रहा, वो अब असुंदर लगने लगी थी और वो बहुत क्षीण हो गई थी, दुबली सी पतली सी हो गई थी और आंखों के नीचे काले साए अधड़ यानी साए, आंखों के नीचे काले साए नजर आ रहे थे और अधेड़ उम्र की एक महिला जैसी नजर आ रही थी। तो गालव उसे पहचान नहीं पाया, लेकिन MAADHVI गालव को देखकर यानी फिर से वो खुश हो जाती है और कहती है कि गालव तुम आ गए।
तो यहाँ पर क्या है, MAADHVI को कुछ पहचानते हुए गालव पूछते हैं कि क्या तुम MAADHVI हो? तो यहाँ पर क्या है, तुमने अनुष्ठान नहीं किया, फिर से तुम क्या है सौंदर्य यानी फिर से कन्या बनने का जो चिर कौमार्य का वरदान था उससे उसने अनुष्ठान करके फिर से कन्या बन सकती थी, क्या तुमने नहीं किया? तो यहाँ पर MAADHVI बोलती है कि क्या तुम्हारा, तुम्हारी गुरु दक्षिणा जुड़ गई? गुरुजन आप तुमसे बहुत खुश होंगे, तुम तो अब मुनि गालव बन गए हो। लेकिन MAADHVI को देखते हुए वो आश्चर्य से खड़ा रहता है गालव। फिर वो बताता है कि तुमने फिर से अनुष्ठान करके कन्या यानी फिर से वही यौवन में आ सकती हो MAADHVI. लेकिन अभी MAADHVI कहती है कि मैं फिर से अनुष्ठान करना नहीं चाहती, क्योंकि मैं जैसी हूं वैसी ही तुम्हारे सामने आना चाहती थी, अब तुमसे क्या छुपाना गालव। के क्या है, मैं अनुष्ठान करके फिर से यौवन में तो आ सकती हूँ, लेकिन इस मन का क्या करूं, इस तरह से वो कहती है। लेकिन गालव उसे देखते हुए क्या है, ऐसे ही आश्चर्य में पड़ा रहता है। फिर से वो कहता है कि हाँ, मैं तो जिसे चुनना चाहती थी, अब मैं स्वयंवर के लिए अनुष्ठान नहीं करना चाहती, क्योंकि मैं जिसे चुनना चाहती थी उसे मैंने पहले ही चुन लिया है, मैंने तुम्हें अपना वर मान लिया है, तुमसे क्या छुपाना। लेकिन यहाँ पर गालव कहता है कि मैं चाहते हुए भी तुम्हें अपनी पत्नी नहीं बना सकता, तुमसे विवाह नहीं कर सकता, क्योंकि तुम मेरे गुरु के आश्रम में रह चुकी हो और गुरु के आश्रम में रहने वाली जो कन्या है वो मेरी गुरु माता के समान है। मैं मर्यादा का उल्लंघन नहीं कर सकता, मैं विवश हूँ, इस तरह से MAADHVI से कहता है। तब MAADHVI आश्चर्य में पड़ती है और वो कहती है कि तुमसे प्रेम करते हुए मैं तीन राजाओं के रानीवास में रह चुकी हूँ, तीनों राजाओं को मुझसे पुत्र लाभ भी हुआ है गालव, लेकिन तुम्हारी जो वचन पूरा करने के लिए मैं तुम्हारे गुरु के साथ रही, क्योंकि और 200 घोड़ों के लिए। तो फिर लेकिन यहाँ पर गालव कहता है कि मैं मर्यादा का उल्लंघन नहीं कर सकता। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो पुरुष पात्र में गालव है वो सिर्फ सौंदर्य का उपासक है। अब यहाँ पर वो MAADHVI को अपनी पत्नी बनाने के लिए तैयार नहीं रहता। फिर कुछ उत्तेजना से MAADHVI थोड़ा सा क्रोधित होकर क्या है, फिर से गालव से कहती है कि तुम्हारी परीक्षा जो थी बहुत कठिन थी, तुम्हारी परीक्षा की वेदी पर मैं चढ़ गई। फिर यहाँ पर अपने आप को संयम करते हुए MAADHVI फिर से हंसते हुए गालव से कहती है, गालव क्या है, गालव तुम्हारे प्रति भी, मेरे प्रेम के प्रति भी कुछ मेरे कर्तव्य है, तुम्हारे प्रेम के प्रति भी मेरे कुछ कर्तव्य है। स्वयंवर से पहले मैं फिर से अनुष्ठान कर लेती, क्योंकि तुम्हारे प्रति भी मेरे कुछ कर्तव्य है, फिर से मैं यौवन में आ जाती।
तुम्हारे पल्ले में एक बूढ़ी को नहीं बांधती गालव। इस तरह से कहती है तो फिर से गालव आश्चर्यचकित हो जाता है। गालव कहता है कि हाँ MAADHVI, तो क्या है, तुम स्वयंवर से पहले तुम अनुष्ठान करके फिर से कन्या बन सकती हो, फिर से अनुष्ठान करोगी। तो यहाँ पर MAADHVI क्या है, गालव की कुछ बातें समझते हुए कहती है कि गालव, मैं तुम्हें क्या है फिर से वही MAADHVI जो पहले स्वच्छ मन से मैं तुम्हें प्रेम करती थी, ऐसी MAADHVI मैं तो फिर से नहीं बन सकती, क्योंकि यहाँ पर मैं अनुष्ठान करके फिर से कन्या तो बन सकती हूँ, लेकिन मैं इस मन का क्या करूं जिसमें तीन पुत्रों की ममता समा गई है, और इस ममता भरे मन से मैं फिर से मैं स्वच्छ मन से, निर्मल मन से तुम्हें प्रेम नहीं कर सकती। इसमें पहले ही तीन पुत्रों के लिए प्रेम जो है यहाँ इस मन में भरा हुआ है। गालव, तुम चाहते हो, अगर तुम मुझे अपना वर चुनना चाहते तो भी मैं तुम्हारे साथ में विवाह नहीं कर सकती। इस तरह से कहती है तो गालव कहता है कि अब तुम क्या करोगी, अब तुम क्या करोगी? तो MAADHVI कहती है कि मैं तुमसे कहती थी ना पहले भी कि मैं यहाँ से कहीं भाग जाऊंगी। हाँ गालव, मैं उसी को करूंगी, मैं यहाँ से कहीं भाग जाऊंगी। गालव कहता है कि नहीं MAADHVI, लेकिन यहाँ पर MAADHVI क्या है, वहां से क्या है जंगल की ओर प्रस्थान कर देती है, कहीं चली जाती है। तभी वहां पर जो आश्रमवासी हैं आते हैं और गालव को कहते हैं कि तुम्हारे दीक्षा समारोह का समय हो रहा है, सभी गुरुजन तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। वहां पर आश्रमवासी आते हैं, फिर क्या है फूलों की वर्षा करते हुए गालव पर, फिर उसके माथे पर तिलक लगाते हुए मंडप की ओर ले जाते हैं। यह तभी आपका जो नाटक है MAADHVI यहाँ पर समाप्त होता है। देखिए यहाँ पर जो MAADHVI है वो क्या है, यहाँ पर ये एक भारतीय नारी की जो सहन शक्ति है और पिता के कर्तव्य को, पिता के प्रति जो कर्तव्य है उसे पालन करने के लिए उसने दान में क्या है गालव को देने के बावजूद भी उसके साथ जाकर क्या है उसके दायित्व को पूरा करती है। गालव जो यहाँ पर पुरुष पात्र में है वो सिर्फ सौंदर्य का उपासक रहकर रह जाता है। जैसे ही वो अधेड़ उम्र की लगने लगती है तो वो क्या है MAADHVI को अपनाता नहीं, लेकिन क्या है MAADHVI अपने प्रेमी के प्रति जो कर्तव्य है उसे भी पूरा करती है। और यहाँ पर क्या है बच्चों के प्रति जो प्रेम था इस वजह गालव को भी वो अपनाती नहीं। यहाँ पर हमें पता चलता है कि किस तरह से एक भारतीय नारी त्याग और प्रेम की मूर्ति है।
और वो अपने बलिदान देकर भी अपने क्या है कर्तव्य को किस तरह से पूरा करती है, ये सारी बातों की जानकारी MAADHVI नाटक से हमें मिलती है। आपके लिए क्लास है तीन सेशनों में मैंने पूरे जो MAADHVI का जो नाटक है उसके बारे में बताया है। धन्यवाद।